नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा में द्वितीय अनुपूरक बजट पेश। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन सदन की कार्यवाही एक बार फिर बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर शुरू हुई। इस दौरान सदन में पचासी सौ तेरह करोड़ रुपए का द्वितीय अनुपूरक बजट पेश किया गया। साथ ही सरकार ने सदन में तीन विधेयकों को भी वापस लिया है। बताया जा रहा है कि जिन विधेयकों को वापस लिया गया वो राजभवन से वापस लौटे थे। उसमें Jharkhand वित्त विधेयक 2021, Jharkhand राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक 2022 और Jharkhand कराधान अधिनियमों की बकाया राशि का समाधान विधेयक 2022 शामिल है। सदन में हंगामे के बीच स्पीकर ने विधानसभा की कार्यवाही बुधवार सुबह ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी है। कृषक मित्रों ने कृषि मंत्री बादल के घर का किया घेराव। कृषक मित्रों ने अपनी मांगों को लेकर मंगलवार को कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के हिनू स्थित आवास का घेराव किया। कृषक मित्र मंत्री से बात करने पहुंचे थे, लेकिन मंत्री ने बात नहीं किया, जिससे कृषक मित्र आक्रोशित हो गए और हंगामा करने लगे। घेराव करने पहुंचे लोगों ने कृषि मंत्री मुर्दाबाद, निकम्मे मंत्री को हटाओ, Jharkhand सरकार होश में आओ, कृषक मित्रों का मानदेय लागू करो के नारे लगाए। मौके पर मौजूद कृषक मित्र महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष शशि भगत ने कहा है कि देवघर कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री के निर्देश के बावजूद कृषि मंत्री कृषक मित्रों के मानदेय लागू करने के पक्ष में नहीं है, जिससे कृषक मित्रों में आक्रोश बढ़ा है। कृषि मंत्री राज्य के जिस क्षेत्र में जाएंगे, कृषक मित्र उन्हें काला झंडा दिखाकर विरोध प्रदर्शन करेंगे। कृषि मंत्री के अलावे अन्य मंत्रियों को भी काला झंडा दिखाया जाएगा। सीएम का तंज, राज्यपाल से क्यों नहीं मिलने जा रहे भाजपाई। Jharkhand हाई कोर्ट में नियोजन नीति रद्द होने के बाद पक्ष और विपक्ष के बीच खींचातानी जारी है। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन सदन में मुख्यमंत्री ने विपक्ष के हंगामे के बीच भाजपा पर तंज कसा। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्यपाल से मुलाकात के लिए तीन बजकर तीस मिनट का समय मिला है। इसके लिए सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल भेजने को लेकर उन्नीस दिसंबर को ही कार्य मंत्रणा में चर्चा हुई थी। इस पर भाजपा की तरफ से सहमति भी दी गई थी, लेकिन रात भर में ऐसी कौन सी खिचड़ी पक गई कि प्रतिनिधिमंडल में भाजपा के लोग शामिल नहीं हो रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा है कि एक आदिवासी को आगे बढ़ाकर नियोजन नीति को हाई कोर्ट में चुनौती दे दी गई, जबकि उसके पीछे उत्तर प्रदेश और बिहार के लोग शामिल थे। लोकसभा में सीएम को दुष्कर्मी कहने पर सदन में बवाल। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन प्रश्नकाल शुरू होते ही मुख्य विपक्षी दल भाजपा के विधायक बेल में आ गए और नियोजन नीति रद्द होने का मामला उठाते हुए इसे बेरोजगारों के भविष्य से खिलवाड़ बताया। इसी बीच कांग्रेस विधायक प्रदीप यादव ने सूचना के तहत आसन का ध्यान आकृष्ट कराते हुए कहा है कि Jharkhand के एक सांसद ने लोकसभा में मुख्यमंत्री को दुष्कर्मी कहा है। प्रदीप यादव ने इसे गंभीर बताते हुए सदन में निंदा प्रस्ताव लाने की बात कही। प्रदीप यादव ने कहा है कि सांसद का इस तरह से कहना कहीं से भी सही नहीं है। उन्होंने कहा कि संबंधित सांसद ने खुद अपनी बहन से शादी की है। उन्होंने कहा है कि जब आरोप सिद्ध ही नहीं हुआ तो इस तरह की बात कैसे उठाई गई। दीपक प्रकाश का सीएम को पत्र, स्थानीयता और नियोजन को नौवीं अनुसूची में शामिल कराने के बाद बेमानी। Jharkhand हाई कोर्ट से नियोजन नीति रद्द होने के बाद Hemant सरकार ने उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति और नियोजन नीति को राज्यपाल के माध्यम से केंद्र को भेजकर नौवीं अनुसूची में शामिल कराने की तैयारी की है। इस पर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर कहा है कि आपकी तरफ से सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल में भाजपा के दो सदस्यों को नामित करने का आग्रह किया गया। दीपक प्रकाश ने अपने जवाब में लिखा है कि नौवीं अनुसूची में उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति और नियोजन नीति को शामिल करने की बात करना न सिर्फ अपनी जिम्मेदारियों से भागने जैसा बल्कि नौजवानों के भविष्य को अंधकार में धकेलने जैसा भी होगा। वहीं दीपक प्रकाश ने अपने पत्र में कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने साल 2007 में आर कोल्हे मामले में स्पष्ट किया है कि नौवीं अनुसूची में शामिल विषयों की भी समीक्षा की जा सकती है। Jharkhand में खसरा आउटब्रेक, कोरोना संक्रमण की रफ्तार धीमी होने से इस साल भारत को थोड़ी राहत मिली तो Jharkhand, बिहार, महाराष्ट्र, गुजरात सहित कई राज्यों में खसरा के बढ़ते केस ने सरकार और स्वास्थ्य महकमे के साथ साथ बच्चे के बेहतर जीवन के लिए काम कर रही संस्था यूनिसेफ की चिंता बढ़ा दी। इसी चिंता को दूर करने और 2023 तक भारत को खसरा मुक्त करने के लक्ष्य को पूरा करने के लिए लोगों में जागरूकता लाने और उन्हें खसरा से बचाव के लिए टीका की जानकारी जन जन तक पहुंचाने और उनके अंदर वैक्सीन को लेकर भय और गलत जानकारी दूर करने के लिए भारत सरकार ने स्वास्थ्य मंत्रालय और यूनिसेफ ने मीडिया की भूमिका को अहम बताया है। Jharkhand के स्कूलों में बयालीस प्रतिशत तक घटी उपस्थिति। कोरोना महामारी के बाद Jharkhand के स्कूलों में छात्रों की उपस्थिति उच्च प्राथमिक स्तर छठी से आठवीं तक की कक्षाओं में घटकर अंठावन प्रतिशत और प्राथमिक विद्यालयों में कम होकर अड़सठ प्रतिशत रह गई है। अर्थशास्त्री जया द्वेज द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट में यह दावा किया गया। यह रिपोर्ट राज्य सरकार द्वारा 16 जिलों में संचालित 138 स्कूलों में किए गए एक सर्वेक्षण पर आधारित है। रिपोर्ट के अनुसार तिरपन प्रतिशत शिक्षकों ने स्वीकार किया है कि महामारी के बाद स्कूलों में खुलने पर छात्र पढ़ना और लिखना भूल गए थे। पलामू में तेंदुए ने छह साल की बच्ची को मार डाला। Jharkhand के पलामू संभाग में एक तेंदुए के आदमखोर बनने से हड़कंप मच गया है। सोमवार दोपहर वह राज्य के गढ़वा जिले में छह साल की एक बच्ची को उठा ले गया और मार डाला। पिछले दस दिनों में पलामू में इस तरह की यह तीसरी घटना है। Jharkhand के एक वन अधिकारी ने मंगलवार को गढ़वा की घटना के बारे में जानकारी दी।
वन विभाग को संदेह है कि क्षेत्र में तीन बच्चों की मौत इसी तेंदुए के हमले में हुई है। विभाग उसे मानव भक्षी घोषित करने की तैयार कर रहा है। राजधानी रांची से 210 किलोमीटर दूर स्थित गढ़वा सेवाडी गांव में तेंदुए के हमले में मृत छह वर्षीय बच्ची की पहचान सीता कुमारी के रूप में हुई है। Jharkhand विधानसभा में भाजपा विधायकों ने किया नियोजन नीति का विरोध। Jharkhand के नए विधानसभा भवन में पंचम विधानसभा के दसवें शीतकालीन सत्र का आज दूसरा दिन है। इस दौरान सदन में कार्रवाई शुरू होते ही भाजपा के सारे विधायकों ने Hemant सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। इसी बीच सत्ता पक्ष के विधायकों ने लोकसभा में मुख्यमंत्री को दुष्कर्मी कहे जाने का विरोध किया और निंदा प्रस्ताव पारित करने की मांग की। इस जोरदार हंगामे के कारण विधानसभा की कार्रवाई बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक के लिए स्थगित कर दी गई। इतना ही नहीं, भाजपा विधायकों ने राज्य सरकार की नियोजन नीति के विरोध में विधानसभा के मुख्य द्वार पर प्रदर्शन किया और नारेबाजी की। इस दौरान बेरोजगारों को ठगना बंद करो, राज्य सरकार शर्म करो के नारे लगाए गए। ताबूत में घर लौटी रूबिका पहाड़िया। Jharkhand के साहिबगंज जिला के बोरियो में आदिम जनजाति की महिला रूबिका पहाड़िया की हत्या कर उसके टुकड़े टुकड़े किए जाने के मामले में देश भर के लोगों को झकझोर कर रख दिया है। अब तक हुई जांच में पता चला है कि रूबिका की पहले गला दबाकर हत्या की गई और बाद में उसके शव को टुकड़े टुकड़े कर काट दिया गया। बताया जा रहा है कि रूबिका की गला दबाकर हत्या उसके पति दिलदार अंसारी के मामा मोइनुद्दीन अंसारी ने की। उसके बाद शव को मामा के दोस्त मैनुअल अंसारी के घर ले जाया गया, क्योंकि मोइनुद्दीन के घर पर उतनी जगह नहीं थी कि एक लाश को बोटियों में काटा जा सके। मैनुअल के घर पर पहले प्लास्टिक बिछाकर शव को रखा गया, फिर उसके टुकड़े किए गए। नियोजन नीति को लेकर सदन के बाहर धरने पर बैठी अंबा प्रसाद। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र का आज दूसरा दिन है। सदन के बाहर भाजपा के विधायकों का विरोध प्रदर्शन जारी है। वहीं इस दौरान नियोजन नीति को लेकर सदन के बाहर ही क्यों मांग किया जा रहा है, सदन के अंदर भी मांग किया जा सकता है। इस सवाल का जवाब देते हुए बड़कागांव विधायक अंबा प्रसाद ने कहा है कि यह हमारा अधिकार है, विधानसभा और राज्य का बात रखने का अधिकार है। हम हर जगह अपनी बात को रखने पर विश्वास रखते हैं, क्योंकि यह गंभीर विषय है और हर प्लेटफॉर्म पे इसको रख के यह सुनिश्चित करना चाहते हैं कि इसको गंभीरता से लिया जाए और तुरंत संज्ञान में लेकर उचित कार्रवाई की जाए। वहीं सरकार की तरफ से नियोजन नीति को लेकर क्या कुछ प्रयास किया जा रहा है, इस पर अंबा प्रसाद ने कहा है कि सरकार ने नियोजन नीति बनाई थी जिसमें बहुत मेहनत लगा था, बहुत सारे संगतियों को भी दूर किया गया था, अब वह रद्द कर दी गई है तो वह दुर्भाग्यपूर्ण है। इसमें हमारे युवा का कोई दोष नहीं है, युवाओं का कोई गलती नहीं है, तो युवा ही सजा काट रहे हैं, युवा ही झेल रहे हैं, युवा ही दुखी हैं, तो इस आलोक में युवाओं को कोई चोट नहीं पहुंचे।
देवघर डीसी ने बाबा मंदिर का निरीक्षण किया। देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने सोमवार को बाबा बैद्यनाथ मंदिर पहुंचकर सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने मंदिर प्रांगण का निरीक्षण कर नववर्ष, बसंत पंचमी, शिवरात्रि को लेकर की जाने वाली व्यवस्थाओं, श्रद्धालुओं की सुविधा को लेकर किए जाने वाले कार्यों, शीघ्र दर्शनम की व्यवस्था को लेकर संबंधित पदाधिकारियों का आवश्यक दिशा निर्देश दिए। साथ ही निरीक्षण के दौरान डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने फुट ओवरब्रिज, क्यू कॉम्प्लेक्स, संस्कार मंडप और मंदिर प्रांगण में किए जाने वाले कार्यों की स्थिति से कार्यालय को अवगत कराने का निर्देश संबंधित पदाधिकारियों को दिया। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.